नमस्कार दोस्तों मेरा नाम पवन सिंग है और मेरे इस यूट्यूब चैनल A Step Towards Loving Your Life में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मुझे आसा है कि मेरी यह वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी सो प्लीज मेरी इस वीडियो को पूरी जरूर देखिए दोस्तों हम इस वीडियो में बिस्तार में डिस्क्रस करेंगे The importance of writing your goal means अगर हमें अपने लक्षे को प्राप्त करना है अपने ड्रीम को अचीब करना है और हमें अपने लक्षे को प्राप्त करने के लिए हमें अपने ड्रीम को प्राप्त करने के लिए हमारे जो गोल्स हैं उनको लिखकर और एक टाइम लाइन सेट करके अगर हम कर्म करते हैं तो अपने लक्षे को आसानी से प्राप्त कर सकते है आईए बिस्तार में डिस्क्रस करते हैं The importance of writing your goal जिससे हम अपने लक्षो को लिखकर और एक टाइम लाइन सेट करके और कर्म करके अपने लक्षो और अपने ड्रीम को आसानी से साकार या प्राप्त कर सकते हैं हम सभी अपने भविस्ते के बारे में सपने देखते हैं लेकिन क्या हम सपने देखने के बाद भी कुछ करते हैं नहीं यदि आप सपने देखते हैं तो आप में उन्हें पुरा करने का साहस होना चाहिए आपको क्या लगता है जो आपके सपनों को साकार कर सकता है बह क्या है बह है कर्म means action अपने सपनों को साकार करने के लिए कर्म करना बहुत जुरूरी है अपने सपनों के प्रती action लेकर तथा कर्म करके स्वम को प्रोथ साहित means encourage करने के सर्भुत्तम दरीकों में से एक है क्योंकि हम अपने मन means mind पर बहुत बरुसा करते हैं एक बार हमारे दिमाग में एक बिचार आता है हमें बिस्वास है कि हम इसके बारे में अब कुछ करेंगे लेकिन समय के साथ यह बिचार गयाब हो जाता है यह हम भूल जाते हैं क्योंकि हर दिन लाखों बिचार हमारे मन means mind में आते हैं और चले जाते हैं हम पिरत्ते एक विचार को याद नहीं रख सकते हैं और जो हमारे लिए महत्पून है इसलिए पैन और पेपर काविस्कार हुआ है और यही काम आप अब कम्पिटर लैपटॉप या स्मार्ट फोन पर भी कर सकते हो हमें अपने विचारों और लक्षों को लिखना ने केवल उन्हें याद रखने के लिए महत्पून है बलकि यह हमारे लिए एक महान सिक्षक के रुप में भी कालिये करता है जो हमें अपने लक्षे के बारे में कुछ करने के लिए प्रिरित करता है एक चीज जो इसे और अध अपने बिचारों अपने Лक्षों के साथ साथ एक 21 लाइन सेट करना बस उन बिचारों Yeah लक्षों को सुचिवद करें जिनने आप अगले सब्थां और ओगले reopening लाइन field करना उइक प्रत्त के साथ एक निशित टाइम लाइन भी बनाएं जस्ट लिस्ट दा थिंग्स यू वांट तो अचीव इन दा नेक्स बीक और मन्थ और सेट देर प्राइर्टी और असाइन देर सर्टेन टाइम लाइन अलोंग विद इच गोल अपने प्रतियक लक्षे मींस गोल को सब टास्क में डिवाइड कर ले और प्रतियक टास्क के लिए एक टाइम लाइन सेट करे जिससे आप उस पर step by step कारिय कर सकते है और प्रतियक दिन उस किये हुए कारिय को चेक करे जो कारिय कमपलीट हो गए है उन्हें ड़न मांग करे और जो कार्य कंप्लीट नहीं हुए हैं उन पर अंडन या क्रोस मांग कर दे भले ही आप सुरू में एक दो चीजों में ऐसे पल हो सकते हैं लेकिन आप हार नहीं मानोगे और निशित रूप से आप पिटतीय कार्य को अगले कार्य के साथ और बहतर करेंगे बस रुकना नहीं है दीरे दीरे ही सही चलते रहो और अपनी गलतियों से सीखते रहो आपको हर बार खुद में एक इंप्रूमेंट दिखाई देगा टाइम लाइन मींस समय सीमा निर्दार्द करने से आपको अधिक प्रोड़ेक्टिव होने में मदद मिलती है क्योंकि अब आपके पास अपने कारिये को पुरा करने के लिए एक निसित समय सीमा है अब आप अपने कारिये को समय से कंप्लिट करने के लिए बिकल्पों के बारे में सोचेंगे जिससे आप तेजी से अपने कारिये को कर सकते है तो अब से आप जब भी कोई लक्षे या बिचार आपके माइंड में या आपके दिमाग में आता है तो उसे तुरंट लिख लें जिससे आपको याद रहेगा और नेक्स्ट टाइम आप जब कभी भी उस बिचार के बाले में सोचेंगे उस पर कारे करने लिए सोचेंगे तो बहें आपके पास लिखा हुआ रहेगा दोस्तो मुझे आसा है कि मेरी ये वीडियो आपको बहुत पसंद आए हुदी इसलिए प्लीज मेरी इस वीडियो को जरूर लाइक करें और अपने दोस्तों और रिलेटिक के साथ जरूर शेयर करें यूर लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और लेटिस वीडियो देखने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं